Hi anyways, welcome to coffee bee. बात करेंगे मैडम के ब्लॉग के बारे में। उससे पहले एडिटर अभिषेक को 21 तोपों की सलामी। क्या एडिटिंग की है, वाह क्या कारीगरी है। इस फनकार ने तो खुदा की कुदरत को ही बदल डाला, वाह वाह। <laughs> क्या एडिटिंग की है अभिषेक, क्या एडिटिंग की है। मतलब एक मिनट और इकतीस सेकंड के टाइम स्टैम्प पर ऑलरेडी सबको बता दिया। वैसे सबको ही पता था ये थकेली क्या ही नाम जो है सोच सकती है ना। इसने ना ये जो नाम है ना लेबल dki, ये 2021 में ही इसने रजिस्ट्रेशन करवा रखा था और ट्रेडमार्क इसके पास था तभी से। आप देख लो इंटरनेट पे अभी भी अवेलेबल है, वो डिलीट करवा दे या तो प्राइवेट करवा दे, उससे पहले जाके फटाक से देख लेना, गूगल पे सर्च करना लेबल dki है ना, वहाँ पे है। या तो मैं ना लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वो जाके आप ओपन कर सकते हो वहाँ पे, क्योंकि पर्सनल डिटेल्स है तो मैं यहाँ पे अगर शेयर करूँगी तो फिर वही हो जाएगा है ना कि भाई प्राइवेसी मैंने उनकी लोगों की वो कर दी वगैरह वगैरह, उनका एड्रेस लीक कर दिया, जबकि गूगल पे क्लियरली सब कुछ दिख रहा है, जहाँ पर you know उन्होंने ट्रेडमार्क रजिस्ट्री करवाई, कौन वो है वगैरह वगैरह सब कुछ लिखा हुआ है। तो मैं लिंक ही दे दूँगी, सबसे ईजी रहेगा, डिस्क्रिप्शन में रहेगी, आप जाके चेकआउट कर लेना एक बार। हाँ तो मैं ये बोल रही थी कि 12 मिनट के ब्लॉग में इतना थकेला एडिटर कोई कैसे हो सकता है। मतलब शायद से अभिषेक को अब कोई इंटरेस्ट नहीं है काम करने में, लेकिन वो कह नहीं सकता है। तो अभिषेक क्या कर रहा है, इनडायरेक्टली हिंट दे रहा है कि भाई मुझे फायर कर दो, मेरे से ना हो पाएगा। अब उसके बहुत सारे रीजंस है। एक तो अभिषेक को शायद हेल्थ इश्यूज भी है, दूसरा इन लोगों का कुछ ठिकाना नहीं रहता, आधी रात में भी ये बुला सकते हैं या तो कभी भी बुला सकते हैं, दोपहर में, शाम को, रात में, कभी भी इनका जब मन करे तब ये लोग बुला लेते हैं शूट करने के लिए और एडिट करने के लिए। तो कोई ऐसा फिक्स टाइमिंग है नहीं। अब जब मिलेगा तब मिलेगा, नहीं मिलेगा तब काम नहीं मिलेगा, इस टाइप का अभिषेक का वैसे चैनल है। लेकिन जैसे ये लोग हैं ना आलसी, मतलब सोचो किसी के चैनल पे अगर इतनी अच्छी रिच है तो कोई भी जो है ब्लॉगिंग नहीं छोड़ेगा, लेकिन ये आलसी है। अब इन लोगों का ये है कि भाई क्या ही करना, जितना था इतना 4 साल में बटोर लिया, अब हम जो है रेस्टिंग मोड पे चले जाते हैं। स्पेशली ये दोनों पति पत्नी अब बोल देते हैं कि बैड कमेंट्स की वजह से नहीं बनाते। नहीं नहीं, बैड कमेंट्स तो तुम्हें पिछले 2-3 साल से आ रहा है, बैड कमेंट्स नहीं, तुम्हारी आलस है, तुम बहुत ज़्यादा आलसी हो दोनों के दोनों, इसलिए व्लॉग्स नहीं बनाते हैं। तो ये है कि अभिषेक को बहुत सारे लोग जो है ना कमेंट सेक्शन में बोल रहे थे, मैंने आपको बताया था कुछ दिन पहले, 10-15 दिन पहले, कि उसको कुछ रात में अनईजीनेस फील हो रही थी तो हॉस्पिटल गया और वो बोल रहा था कि मुझे लगा कि हार्ट अटैक तो कहीं नहीं आ गया वगैरह वगैरह। तो लोग उसके कमेंट सेक्शन में बोल रहे थे कि आप दूर हो जाओ, अच्छी सी हेल्दी लाइफस्टाइल मेंटेन करो, अब चिकन मटन ये खाना बंद कर दो, तेलम तेल वाला। तो किसी ने बोला था कि आप जो वो फैमिली है ibrahim फैमिली उससे दूर हो, तो अभिषेक उसकी स्पेलिंग मिस्टेक पे हंस रहा था। तो वहाँ पे अभिषेक को भी लताड़ लगाई कि भाई बात का जो है मतलब समझो, आपके लिए जो कंसर्न है आपकी जो ऑडियंस की वो समझो, ना कि हंसो।
तो कहीं ना कहीं उसके मन में ये तो आ ही रहा होगा। इस वजह से <laughs> अभिषेक ने इनडायरेक्टली हिंट दे दी है कि भाई मुझे फायर कर दो, मेरे से ना हो पाएगा। वरना इतनी उसमें करना ही क्या रहता। देखो ये सब कुछ बोल भी रहे थे <laughs> रिव्यू थे, उसमें कुछ नहीं थी एडिटिंग, उसमें ऐसा कोई आउट ऑफ द बॉक्स जाके ऐसा कुछ एडिटिंग थी नहीं उसमें, है वही खाली ना कैमरा का लेंस क्लीन होता है ना कुछ होता है, मतलब इतनी गंदी प्रिंटिंग होती है ना इसके व्लॉग की, जनाब और मैडम की दोनों, ये दोनों लेंस तक क्लीन नहीं करते भाई। अरे रिकॉर्ड करो तो लेंस तो क्लीन कर दो, तुम्हारे घर में इतनी अच्छी हैवी लाइट्स है, कितनी हैवी लाइट्स है आपको मैं समझाती हूँ। <clears throat> जनाब दिखे नहीं जब तक लाइट <laughs> नहीं आई, क्योंकि स्किन दिख जाती है ना। इसके फादर भी, जनाब के फादर भी भालू के ब्लॉग में डिफरेंट दिखेंगे, जब बाहर जाएंगे तब डिफरेंट दिखेंगे, वरना इनकी ना जनाब और मैडम के घर में उनका पिंक अंडरटोन दिखता है, जबकि वो इतने फेयर नहीं है। पुराने ब्लॉग्स आप देख लो, नहीं है इतने फेयर, ना ही ये शर्मीली जी इतनी जो है दिखती है, जितनी फेयर उतनी है। भालू भी एडिटिंग करती है, लेकिन जितना ये लोग जनाब और मैडम, बाप रे, उनके तो फीचर्स ही बदल जाते हैं पूरे, इतनी फ्लॉलेस स्किन दिखती है उनकी। लेकिन जब लाइट नहीं थी ना तब मैडम के बड़े बड़े डार्क सर्कल दिख रहे रकून वाले, जैसे लाइट आई तब ऐसा लग रहा है ओ हो हो, इससे फ्लॉलेस स्किन किसी की हो ही नहीं सकती। और हमको क्या लगता है कि भाई ये लोग इतना अल्लुल फलुल अचर कचर खाते तो भी इनकी स्किन देखो, लेकिन भाई भर भर के फिल्टर्स होते हैं और लाइट्स, हैवी लाइट्स है जनाब के घर में, जो स्टूडियो लाइट्स रहती है ना वैसी ही, उनसे भी बढ़िया इनफेक्ट है। लाखों रुपए खर्च करके उन्होंने लाइटिंग पे ही खर्च किए जनाब और मैडम ने, तो उस वजह से जो है भाई लाइटिंग का भी कोई इशू नहीं है, लेकिन कैमरा का लेंस भी ये लोग क्लीन नहीं करते, और इतना नहीं हो पाया कि भाई ठीक है चलो आज हम ये जो भी है उनके लेबल का नाम लॉन्च कर रहे हैं तो एटलीस्ट हम फ़ैन वगैरह ऑफ करके फिर बताएं, डिस्कशन करें, नहीं घर घर घर, ना इनको क्वालिटी सुधारनी है ना कंटेंट क्रिएशन में इनको इंटरेस्ट है, ये ज़बरदस्ती बनाए जा रहे बनाए जा रहे। अरे भाई तुम्हें इंटरेस्ट नहीं है तो मत बनाया करो। लेकिन इतने लो एफर्ट वाले व्लॉग, और भाई जितने ये दोनों आलसी है ना, महा आलसी तो अभिषेक है, उसको भी कोई इंटरेस्ट नहीं है। व्लॉग का टाइटल क्या था कि भाई नाम रिवील होगा, ठीक है, मेन सस्पेंस कहाँ बनना चाहिए कि भाई क्या नाम होगा वहाँ पे। वैसे तो रिवील हो चुका था लेकिन उनकी जो ऑडियंस है उनको नहीं पता था, तो अभिषेक ने इतनी भी <laughs> वो जद्दोजहद नहीं करी कि भाई देख लूँ मैं, चेक कर लूँ फुटेज सारी, कहीं पे नाम तो रिवील नहीं हो रहा है, हो गया है ना। अब मॉडल लाफी का आएगी हंसते हंसते <laughs> जैसे कि आप सबको पता होगा कि मैंने मेरा हमेशा पचका हो जाता है, इस बार भी मेरा पचका हो गया। <laughs> पिछली बार जब बेबी रू का नाम रिवील कर रहे थे तब जनाब ने पचका कर दिया था ए रूहान करके, और इस बार जो है अभिषेक ने पचका कर दिया। <laughs> कोई बात नहीं, मेन मेन तो क्या है कि नाम तो देखो पता चल गया, कोई बात नहीं, आप ही लोग तो हो देखने वाले, तो क्या ही जाता है, है ना, है ना, है ना। तो अभिषेक प्रिंसेस ऑफ मौदाहा एडिटिंग क्वीन से कुछ सीखो एडिटिंग वगैरह कि कैसे जो है छुपाया जाता है सब कुछ। एडिटिंग क्वीन जो है जहाँ पे वो बुरी दिखती है, जहाँ पे उसका फूला गुब्बारे जैसा मुंह बनाती है, गंदे एक्सप्रेशन देती है, या तो पकड़ी जाए या तो ऑडियंस गालियाँ दे कि भाई नहीं देखो इसकी तो ये असलियत है, ऐसे सारे पार्ट्स ट्रिम कर देती है ताकि ऑडियंस को दिखे ही ना। एकदम चुई में चुन्नी मुन्नी जो है बच्ची बनती रहती है, है ना, एकदम मासूम सी गुड़िया जिसको पता ही नहीं बुरी दुनिया के बारे में। तो अभिषेक एडिटिंग क्वीन से सीखो। Thank you.
coffee तुम हमारी तारीफ कर रही हो, thank you. देखा फ्रेंड्स, है ना हम मेहनती, कभी तो तारीफ कर लिया करो। और भाई सस्पेंस तो ऐसे बनाया था, सेलिब्रेशन होगा, नाम रिवील करेंगे, कुछ यूनिक नाम है, बहुत खास है, हमारे दिल के करीब है, बहुत ही यूनिक कपड़े होने वाले भाई कपड़े। और उस ट्रेडमार्क जो ट्रेडमार्क रजिस्ट्री होती है ना, वहाँ पे क्लियरली बताया गया है कि ये रेडीमेड आउटफिट का जो है इसका ब्रांड है, तो DKI का ट्रेडमार्क इसका है और रेडीमेड गारमेंट्स का इसका बिजनेस है। सो जो रेडीमेड गारमेंट्स उसमें करना क्या है, खाली ऊपर नीचे लेस ही लगाने हैं मैडम के, मैडम को, ठीक है ना। हद है भाई। अब I pray कि ऐसा ना हो जैसा पिछली बार हो चुका है, सुटारास elegance, bulb production, cook with Shoaib की बेगम, इन सब के साथ जो हुआ है, I hope and pray कि ऐसा ना हो। लेकिन हम सबको ही पता है, <laughs> अंदर से तो हम सब जानते हैं ना, है ना, है ना, है ना, आप सब जानते हो ना क्या होने वाला है। अगर मैडम अभी भी नहीं सुधरी और अच्छे डिज़ाइनर्स को हायर नहीं किया मैडम ने, है ना, सैलरी तो देनी पड़ेगी, लेकिन हायर नहीं किया और खुद ही जो है अपने आप को सब्यसाची की चचेरी बहन या मनीष मल्होत्रा की सौतेली बहन समझकर आउटफिट डिज़ाइन करती रही, तो पता ही है क्या फ्यूचर होने वाला है। भालू का खुशामदीद तो फिर भी उसके फ्रेंड्स की बदौलत चलता है, क्योंकि खाना जो है इंसान खाने आता है भालू वगैरह के साथ फोटोज़ खिंचवाने के बहाने, तो ठीक है, वो तो उसका तो फिर भी थोड़ा एक डेढ़ साल मान लो अभी भी उसकी रहेगी हाइप। लेकिन कपड़ों में क्या रहता है ना कि भाई कपड़े के ढेरों ऑप्शंस है, और ऐसा तो है नहीं मीटअप, वो तो वही होता है कि भाई आ, जो डिलीवरी बॉयज़ रहते हैं वो आपके घर पे पहुंचाएंगे कपड़े। ऑनलाइन का तो यही है ना, शॉप नहीं है कि भाई मैडम के मिलने, मैडम से मिलना है उसी बहाने कस्टमर्स जाएंगे, तो इन लोगों ने ऑनलाइन रखा है, तो चांस ही नहीं है भाई, चांस ही नहीं है कि इतनी ज़्यादा बिक्री होगी। और दूसरा कि भाई शिपिंग चार्ज लगेगा अगर जहाँ पे ज़्यादा ऑडियंस है। और भाई उस मामले में मैं पाकिस्तान वालों की बहुत तारीफ़ करूँगी कि उनके कपड़े क्लासी रहते हैं, उनके कपड़ों को लेकर आप नहीं क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं। जो आजकल की महिलाएं हैं, वैसे तो ज़्यादा बुर्का पहनते हैं वहाँ के लोग, लेकिन जो भी उनके आउटफिट्स रहते हैं एकदम क्लासी रहते हैं। मैंने देखे दो तीन चैनल्स और जो टीवी ड्रामाज भी उनके रहते हैं उसमें भी कपड़े अच्छे पहने होते हैं, जब एक्ट्रेसेस ने हो गया या तो नॉर्मल भी जो लेडीज़ रहती है अच्छे कपड़े पहनती है, तो उनको भी ये खास पसंद आएगा नहीं। बाकी यहाँ की ऑडियंस है जो, उनको तो महंगा लगेगा, क्योंकि हर सिटी में मिल ही जाता है आजकल तो कपड़े वगैरह, है ना, अफोर्डेबल प्राइस में। तो I don't think so कि ये इतना ज़्यादा जो है, जनाब ने भी प्रेडिक्ट कर दिया कि हर किसी को पसंद नहीं आ सकता है। वैसे जनाब और मैडम दोनों ही जो है बौखला गए थे, अंदर भरे पड़े थे कमेंट सेक्शन में कमेंट पढ़ पढ़ कर। तो जनाब क्या कहते हैं कि ये जो आउटफिट्स है ना उन्हीं के लिए डिज़ाइन किए गए हैं या तो बनाए गए हैं जिसको मैडम के आउटफिट्स पसंद है, जो कि कमेंट सेक्शन में बताते रहते हैं कि मैडम ने अच्छे आउटफिट पहने हैं तो उन्हीं के लिए है, है ना।
पसंद करने करने वालों के लिए जनाब का ये कहना था, भरे पड़े थे, लेकिन चालू चुड़ैल वहीं पे थी। हाँ मतलब तो बहुत सारे पसंद करने वाले हैं भाई, इसको ये सब बहुत आता है, मीठी मारना, मीठी कुल्हाड़ी मारना इसको बड़े बड़ा आता है भालू को। हाँ। तुरंत ही जो है ये होती है ना समंदर की लहरें अपनी तरफ मोड़ लेती है, इतनी मीठी है ये। कल भी जब शर्मी ने बोला कि हमें उम्मीद नहीं थी, तो बोलती है हाँ बहुत मेहनत का काम है ना इसलिए उम्मीद नहीं थी, पिता तुम सफाई दो कि हम बुरे नहीं है। तो इसको ये बहुत अच्छे से आता है मैनिपुलेट करना, अपने आप को अच्छा दिखाना, मीठी मीठी बातें करना। तो कहती है वो तो बहुत पसंद करने वाले, हाँ बहुत पसंद करने वाली, तेरी शादी में देखे थे ना हमने एग्जाम्पल, बहुत पसंद करते हैं वो बड़े बड़े घाघरों का <laughs> बहुत ही बहुत पसंद करने वाले, लेस के तो दीवानी है, है ना। शोएब की बेगम Dipika रानी, उसके लेस की दुनिया दीवानी। <laughs> मेरा नाम Dipika नहीं है, मेरा नाम फैजा बेगम है, फैजा बेगम बोला करो। देखो गाइस, अब हमें पता चल गया है कि अब जो है हमारे काम आएंगे हमारी टारगेटेड ऑडियंस। तो मेरे जनाब अब मेरे शौहर बन गए हैं। एक बीवी के लिए सबसे अहम उसका शौहर रहता है, अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह, नो ऑफेंस, लेकिन जितना ये अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह बोलती है ना, उतना जो जो हमें मतलब पैदाइशी मुस्लिम्स है, जैसे कि जनाब, जनाब की माँ, जनाब के पिताजी, जनाब के पिताजी तो कभी उर्दू वर्ड यूज़ ही नहीं करते। जैसे मैडम की माताजी नाम भर की हिंदू है, वैसे ही जनाब के पिताजी भी नाम भर के मुस्लिम है शायद, ज़्यादातर कभी देखा नहीं मैंने। और ऐसा नहीं है कि भाई बार बार आप जो है बोलोगे तभी आपको सर्टिफिकेट मिलेगा कि आप मुस्लिम हो, लेकिन मक्खी मक्खी जो कि भाई पिछले चार साल से मुस्लिम है, वो हर एक सेंटेंस में तीन शब्द घुसेड़ देती है, अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। भाई ये क्या है? और ये जानबूझ के बोलने के लिए बोलती है, ऐसा नहीं कि इसने दिल से किसी रिलीजन को एक्सेप्ट किया, नहीं भाई ये किसी भी रिलीजन की नहीं सकी है, बट खाली बोलने के लिए ताकि ऑडियंस जो है ना, जो टारगेटेड ऑडियंस, वो खुश हो जाए कि वाह देखो तो सही, आजकल तो ऐसी मुस्लिम लड़कियां भी नहीं होती, इतना तो अच्छे से मुस्लिम लड़कियां भी एक्सेप्ट नहीं करती जितना तो मक्खी ने जो है कर लिया है भाई, एक्सेप्ट कर लिया है, अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह आपको हिदायत दे वगैरह वगैरह, इस तरह के कमेंट्स जो है मिलते हैं देखने को। और मेन रीज़न यही था भाई, इनका चैनल चला ही इस वजह से था क्योंकि एक हिंदू कन्वर्टेड लड़की जो है, जो कि एक एक्ट्रेस हुआ करती थी, वो उसने मुस्लिम से शादी करी और उसने अपना धर्म वगैरह चेंज कर लिया। तो अब लोगों को ये देखना था कि अब कैसे रहती है, है ना, इसी वजह से तो ज़्यादा ऑडियंस I. और ये इनिशियल ऑडियंस का फ़ायदा मिला भालू अप्पी को। भाई भालू अप्पी ने खूब फ़ायदा उठा लिया, पोछे वोछे सब लगवा लिए थे भाई अब बब्बी भाभी से भालू अप्पी भालू अप्पी ने, ठीक है। अच्छा नानी का प्यार देखा, खुद बीमारी से उठकर आती है लेकिन फिर भी अपने नाती नाती you know नखरा करता है बच्चा खाने खाने खाना खाते टाइम, तो वो और जनाब खाना खिला रहे थे, मतलब खड़ी खड़ी, सोचो वो बीमार होकर आई है। और वहाँ पे Sutto बेगम और भालू जैसे मेहमान आते हैं ना, सब रेडी हो जाएगा उसके बाद आएंगे। भाई ठीक है कि उसने बोला कि भाई ये ये है, तुम्हारा तो फ़र्ज़ बनता है ना कि तुम जाओ चेक करो उसको हेल्प चाहिए कि नहीं, क्या ही हेल्प करनी है वहाँ पे। सोचो काम वाली जितनी है दीदी, बर्तन घसने वाली, वो भी बेचारी हेल्प कर रही थी घर का समझ कर। गरम काढ़ा अंकल भी हेल्प कर देते हैं मैडम को खाना पीना बनाने में, तो उनसे सगे तो गरम काढ़ा अंकल है बेचारे, उनसे तो अच्छे वही है, और उनसे ज़्यादा वफादार भी गरम काढ़ा अंकल है। भालू ने तो खूब यूज़ किया भाभी को, और खूब गालियाँ भी पड़ पड़वाई और अपना जो है अलग हो गई। गरम काढ़ा अंकल तो जब मैडम इतनी मतलब उसने शो किए थे दो, इतना नहीं कमाती थी तब से है और अभी भी है, सेम है ना। गरम काढ़ा अंकल को जितने रास पता है उतने किसी को नहीं होगे वैसे। तो गरम काढ़ा अंकल सबसे वफादार एम्प्लॉय है जनाब और मैडम के देखा जाए तो। सारे काम बेचारे कर लेते हैं वैसे तो उनको, मतलब मुझे लगता है ना जनाब मैडम अपने एम्प्लॉयज़ को जो है ना मतलब अंडर पे नहीं रखते, पे तो अच्छा खासा करते, इसी वजह से देखो गरम काढ़ा अंकल भी टिके हैं और ये चंगू मंगू भी टिके हुए हैं। वो दीदी भी जो है जो खाना बनाती, बर्तन वगैरह घसती, वो भी पिछले चार साल से सेम ही है। हाँ, और वो भैया हो गए जो नेपाल से, वो भी है अंकल के साथ। तो उसका मतलब ये है कि वो भाई एम्प्लॉयज़ को पे तो करते ही अच्छा खासा, उस वजह से वो वहाँ पे काम करना पसंद करते। भालू के केस में देखो उल्टा है, उसके घर में बर्तन घसने <laughs> वाली एक महीने से ज़्यादा नहीं टिकेगी, खाना बनाने वाली भी एक महीने से ज़्यादा नहीं टिकेगी, ड्राइवर्स बदलते रहते हैं। और एडिटर को तो भाई ये तो जो ये जो है ना, ये जो लड़का है नया, उसके तो अपने फ़ायदे हैं। वो अपना फ़ायदा देख कर आया था कि पहले <laughs> जो है धीरे धीरे भालू अप्पी के साथ फ़ैन बॉय बनेगा और उसके बाद जो है अपना ब्लॉगिंग करियर एस्टेब्लिश कर देगा। इसलिए भालू अप्पी ने खूब शायद लताड़ लगाई होगी, इसलिए बोल रहा था स्टोरी लगाकर कि फ्रेंड मुझसे जो है मिस हो गए बहुत सारे कोलेबोरेशन रिक्वेस्ट, इस वजह से आप वापस से मुझे रिक्वेस्ट सेंड करो। भालू ने खूब लताड़ लगाई होगी, क्या कृष्णा तुम अपना ही खाली देख रहे हो, देखो कितने सारे फ्रेंड्स लोगों ने कोलैब के लिए रिक्वेस्ट वगैरह डाली थी, तुमने एक्सेप्ट नहीं करी कृष्णा, ऐसे कैसे चलेगा। तो इसके घर पे बदलते रहते हैं। सौरभ नहीं टिका, उसके बाद भी रखा था, कितने सारे लोग अता पता ही नहीं रहता। वो जो बौरा आया था उसके बारे में भी अपडेट नहीं दी कि बौरा क्या कहाँ गया, कैसा है, कुछ नहीं। तो भालू अप्पी और गुटका किंग, गुटका किंग तो बेचारा खुद बेचारा मजदूर है, वो क्या पे करेगा। भालू अप्पी अच्छे से पे नहीं करती है, और अगर पे करती है तो वसूल कर लेती है, उससे डबल काम करवा के, उससे प्रेस करवा रही थी कपड़े। सोचो एक एडिटर का काम रहता है एडिटिंग, उससे अगर कपड़े प्रेस करवाओगे सेम ही, मतलब चलो ठीक सैलरी तुम बढ़ा दोगे, जैसे मैडम गरम काढ़ा अंकल से सब कुछ काम करा लेती है, गरम काढ़ा अंकल के साथ मतलब मैडम बर्गर खाने भी चली जाती है, गरम काढ़ा अंकल नैने बनी नैना है, नैना है रू बेबी के, गरम काढ़ा अंकल शॉपिंग करने भी चले जाते हैं, सब कुछ गरम काढ़ा अंकल कर लेते हैं, लेकिन उनको पे अच्छा किया जाता होगा। लेकिन ये तो जितनी सैलरी उतनी सैलरी में सारा काम करवाती, मतलब कपड़े भी प्रेस करवा रही। सोचो वो लड़का भी सोच रहा है कहाँ भाई मैंने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की यूएसए में और कहाँ मैं प्रेस कर रहा हूँ कपड़े। अगर घर वाले भी देखेंगे तो उन्हें शर्म आएंगी कि भाई इसी दिन के लिए तुझे इतना पढ़ाया लिखाया था। तो वही है, भालू अपी भाई पे नहीं करती अच्छा, इसलिए टिकते ही नहीं कोई वहाँ पे। अच्छा, अगर आपने नोटिस की होगी एक बात, इनिशियल ब्लॉग्स में ना जो मैडम की मम्मी है वो बिना दुपट्टे के नाइटी में नजर आती थी, अब जो है मैडम ने उनको भी दुपट्टा दे दिया है, है ना। <laughs> करना पड़ेगा मम्मी, क्योंकि सब लोग कमेंट सेक्शन में बोलते हैं कि तुम्हारी माँ बेशर्म है, दुपट्टा भी नहीं ओढ़ती, जबकि जनाब के पिताजी जो है सामने रहते हैं। बताओ ऐसे ऐसे कमेंट्स थे। अरे भाई मैडम तक सीमित रहो, उसकी माँ को क्यों दुपट्टा उड़ा रहे हो, अजीब लोग है भाई। और उसकी माँ अगर कुछ होता था ना कुरान खाने दुपट्टा नहीं ओढ़ती तो भी लोग लताड़ लगाते थे, तुम्हारी माँ बेशर्म है dipika, उसको दुपट्टा ओढ़ाओ वगैरह वगैरह।
अजीब है भाई सबके सब। और मक्खी मैडम ना चुन चुन के कमेंट्स लाइक कर रही है, क्योंकि सारे के सारे कमेंट जो बोले ना जनाब कि हमें तो जो प्यार करते हैं उनके लिए हमने ये आउटफिट बनाए हैं। भाई कौन प्यार कर रहा है? पिछले व्लॉग में चार हज़ार कमेंट्स थे, उसमें से तीन हज़ार नौ सौ नेगेटिव कमेंट्स थे आउटफिट को लेकर हैं कि मैडम ने जो अपनी कलाकारी की थी ना, उस कलाकारी को लोगों ने खूब भिगो भिगो के मारा था कि क्या बना दिया, कैसा मुजस्समा बना दिया तुमने। तो भर भर के वहाँ पे मैडम को सुनाया गया था। लेकिन ये मक्खी ने जो कमेंट लाइक किया ना, मैंने देखा है कि इसमें भी जो है बहुत कम, सौ डेढ़ सौ होंगे ऐसे कमेंट जो कि मक्खी के फेवर में है, कॉन्ग्रेचुलेशन वाले वो भी खाली। तो वो मैडम ने चुन चुन के लाइक किए। <laughs> उसका मतलब ये है कि मक्खी सारे कमेंट्स पढ़ती है। अब देखना सॉरी टू से आने वाला है बहुत ही जल्दी, क्योंकि मक्खी और जनाब बौखला गए हैं। मक्खी को तो जो है एकदम घबराहट हो रही थी, ये पूरा बौखलाई हुई थी, हिली हुई थी। जो कमेंट्स पढ़े ना उसको लगा था कि लोग तारीफों के पुल बांध देंगे, या हा हा ऐसी नायाब चीज़ तो हमने आज तक नहीं देखी। लेकिन लोगों ने तो भाई मक्खी की बहुत बुरी तरह से ले ली। अच्छा वो कमेंट ये था कि आ, मक्खी तुम ना ये सब नेगेटिव कमेंट को इग्नोर मार दो, माशाल्लाह आपने बहुत ही अच्छा जो है वो <laughs> कपड़ा डिज़ाइन किया था, good luck for your new venture. तो मक्खी मैडम ने ये कमेंट लाइक कर दिया था, वाह मक्खी वाह। अच्छा ये भालू के अगर आपने बिहेवियर में एक चीज़ नोटिस की हो, भालू ना अपने ब्लॉग में एकदम ऐसा दिखती है जैसे कल ही पैदा हुई, और जैसे ही भाई भाभी के आसपास होती है, ये तो भाई के भाभी के ब्लॉग में आती है ना, ऐसा लगता है इतनी समझदार बन जाती है, मतलब भीगी बिल्ली बन जाती है। समझदार तो क्या ही है ये डोंकी स्माइल वाली, भीगी बिल्ली बन जाती है एकदम एकदम ओवर स्वीट और हर बार बेवजह हंसना, है ना। अच्छा इन लोगों को शर्म भी नहीं आती होगी, स्पेशली सुटारा को जो चुम्मा चाटी करती है, उनको तो थोड़ी सी भी शर्म नहीं। किसी का जन्म देखा, नान का जन्मदिन था, हम कल देंगे तुम्हें, हम कल देंगे, और खुद की बार पे तो हमें बहुत बहुत पसंद था, हमें बहुत बहुत दिल कर रहा था, देने के लिए उसके हाथ कभी भी नहीं जाते भाई, चाहे पोते के लिए हो चाहे बहू के लिए। चलो कुछ भी गिफ्ट वगैरह नहीं, उसकी बहू जैसा भी है, चलो अब नहीं कपड़े अच्छे, लेकिन उसने कुछ तो नया शुरू किया है ना, नया बिजनेस शुरू किया है। अपने बेटे के टाइम पे तो बहुत आधी आधी रात तक जाती थी, जगती भी थी, लेकिन बहू ने कुछ शुरू किया है तो भाई ऐसा नहीं कि मीठा घर पे बना दिया कुछ, है ना। हाँ वो पगलेट ने बना दिया कि मैं बना लूंगी मैं बना लूंगी, लेकिन तुम्हारा भी तो फर्ज बनता है नीचे से तुम बना के कुछ लाओ मीठा, है ना। हमारे में तो ऐसा रहता है कि अगर कुछ भी शुभ काम होता है ना तो लापसी बनाई जाती है, स्वीट्स वगैरह तो होते ही है, लेकिन शगुन के लिए लापसी बनाई जाती है। तो भाई हर किसी के यहाँ पे कुछ ना कुछ तो शगुन का घर पे बनता ही होगा ना, तो इनके यहाँ पे कुछ ऐसा रिवाज नहीं है। और हाथ हिलाते हिलाते आ गए, भाई कितने हैं बेशरम लोग, चाहे ये शर्मीली है चाहे भालू के सास ससुर है, भाई ऐसा नहीं कि अब तो छोटा बच्चा भी है तो कहीं पे भी जा रहा है, चाहे करोड़पति हो चाहे जो भी हो, इंसान फ्रूट्स लेकर जाता है, बच्चे के लिए कुछ खिलौना एक आधा लेके चले, ऐसा नहीं कि भाई बहुत महंगा ले लो, पाँच सौ हज़ार रुपये का ही ले लो, लेकिन एटलीस्ट इंसान जाता है। शर्म नहीं आती हाथ हिलाते हिलाते कहीं पे जाना है। अगर मैं अपनी फ्रेंड के यहाँ पे भी जाती हूँ ना, मेरी दोस्त कहती है क्या तू लाती है बार बार, तो मेरी मॉम कहती है कि नहीं जाना तो फ्रूट्स लेकर जाओ या तो मिठाई लेके जाओ, ऐसा नहीं जाते किसी के घर पे, और कभी भी नहीं जाते। उसकी मॉम भी मना।
कि क्या तुम ये सब लाती रहती हो, फॉर्मेलिटीज़ करती रहती हो, और मेरी दोस्त भी मुझे डांटती बट मेरी मम्मी नहीं मानती और मुझे भी अच्छा नहीं लगता। फिर जो है वो भाई बहुत बढ़िया से वो भी वो करते, वो अलग बात है, लेकिन कभी भी किसी के घर पे हाथ हिला के कैसे जा सकते। और छोटा बच्चा है तो इंसान को ऐसा लगता है कि नहीं भाई कुछ लेकर जाए उसके, भाई ऐसे ही चले जाते हैं लुखे लोग। ऐसा ही हुआ ना कि भाई भाई है लेकिन तुम लोग मिलते तो ऐसे हो जैसे कि मेहमानों की तरह, आते भी मेहमानों की तरह, रेडीमेड खाना भाभी बनाती रहती है वो खा के जाते हो, तो कुछ तो एटलीस्ट लेकर आए। बस डोंकी स्माइल वाली अप्पी ने फ्लावर्स का बुके दे दिया, हो गया। और इसमें और उसमें फ़र्क देखो, गुटका तो ऐसे बैठा था जैसे बहुत बड़ा सेठ हो, है ना, ये अंबानी के बाद सबसे अमीर आदमी मुंबई का यही हो, उस तरीके से चौड़ा होकर बैठा था पूरा सोफे पे, क्योंकि ये गुटकी और गुटके है ना ना कमेंट्स पड़े थे, उसको बड़ा अंदर से लड्डू फूट रहे थे। हाश हाश ये भला टली, ये जो हम हमें गालियाँ पड़ रही थी अब इक्वली पड़ेगी, अब मज़ा आएगा। और उस मामले में जितनी गालियाँ रेस्टोरेंट को लेकर गुटका गुटकी को इतनी गालियाँ नहीं पड़ती, वो तो जो वहाँ पे खाना खाने जाते हैं ना वो लोग रिव्यू देते हैं, तो वहाँ पे है जो भी सीन है। इसके केस में क्या होगा, सब कुछ ऑनलाइन है तो <laughs> इसको अपना काम दिखाना ही पड़ेगा ऑनलाइन। रेस्टोरेंट का तो वो अच्छे फोटोज खींच के भी दिखा सकते हैं, टेस्ट किया तब पता चले ना। आउटफिट्स में तो हर किसी को पता चल जाता है कि भाई ये ऐसा आउटफिट अच्छा नहीं है। आउटफिट्स को लेकर हर किसी के अंदर बेसिक नॉलेज होती है। रेस्टोरेंट के खाने को हम जज नहीं कर सकते, बिना खाए उसको क्रिटिसाइज नहीं कर सकते। तो वहाँ पे जो जाते हैं वो लोग अपना रिव्यू देते हैं, वो रिव्यू यहाँ पे तो आएगा नहीं यूट्यूब चैनल पे, वो उसके कंटेंट के लिए उसको गालियाँ पड़ती है, काम के लिए नहीं, वो जो रेस्टोरेंट वाले। तो भालू अप्पी को बड़ी खुशी हो रही थी, भालू पर गुटके के मन में लड्डू फूट रहे थे कि हम का हम काटे गए थे, अब तुम भी काटे जाओगे, हमारी बारी थी अब तुम्हारी बारी है, अब मजा आएगा। प्राण भाई भाभी को खूब भाभी को खूब ज़्यादा क्रिटिसाइज किया गया कमेंट सेक्शन में, हमें बहुत अच्छा लगा, मैं खुश हूँ, मेरे घर वाले भी आ गए तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। तो फ्रेंड धीरे धीरे मैं मैं अपने दोस्तों को भी बुला लूँगा और ये मेरी जो बेबी है उसको पता भी नहीं चलेगा, है कि नहीं फ्रेंड। अब मुझे बहुत भूख लगे, मैं खाना खाने जा रहा हूँ, तेज़ भूख लगी है। अच्छा पता है सबसे बड़ी सिक्सर मैडम ने कहा मारी, शर्मीली सब लोग बैठे थे, नौटंकी तो उसने की, सबकी दुआओं की वजह से ही जो है ये है वो है ना अम्मी, है ना, है ना, आप लोग आए बहुत अच्छा लगा, सबकी दुआओं की वजह से ही जो है आज मैं ये डी के आई ओपन करने जा रही हूँ, लेबल डी के आई। तो शर्मीली के मन में क्या होगा पता है कि उसकी बहू जो है ना उससे ही वो जो है पर्दा हटवाएगी, लेकिन मैडम ने मारा छक्का, शर्मीली का एक्सप्रेशन नहीं देखा वरना जल बुन के राख हो गई होगी अंदर से। तो मैडम जो है अपनी मम्मी से भी वो नहीं करवा सकती थी काम, क्योंकि फिर वो वही हो जाता था, ऑडियंस गालियाँ देती थी। तो मैडम ने क्या बोला कि जनाब और बच्चा जो है वो ये करेंगे, ठीक है, शुभारंभ उनके हाथों से होगा। तो जनाब भी कंफ्यूज हो गए कि भाई ये कैसे चमत्कार हो गया, ये <laughs> अम्मी को बार बार बोलती है अम्मी ने मुझे मम्मी से भी ज़्यादा प्यार दिया है। <laughs> मैं जो भी हूँ मैं बहुत खुश नसीब हूँ कि मुझे अम्मी मिली। अम्मी को टाटू कह दिया और अब जनाब से वो करवाए, क्योंकि मक्खी को कहीं ना कहीं समझ आ गया है कि असली परिवार जो है उसके, उसका असली परिवार उसका बेटा, उसका पति, उसकी माँ वही है, ठीक है ना। बाकी कोई पूछता भी नहीं मेहमानों के, जितना हमें पता है उतना उन लोगों को पता। खाली रूहान के साथ खेलने गए और पाँच मिनट के लिए नीचे ले आए, उसमें भी भालू पे कंटेंट बना लेती है, फ्रेंड्स ये देखो हम जा रहे हैं, बेबी रू भी आया है, यही यही है भाई। और अगर आपको याद होगा तो जनाब और मैडम ने ना फ़ोटोशूट कराया था वहाँ पे गोरेगांव साइड की, कहा वो मुझे याद नहीं एग्जैक्ट लोकेशन, लेकिन थोड़ा दूर ही था, गोरेगांव साइड ही था शायद स्टूडियो में। तो भालू दो घंटे के लिए गई थी खाली, जबकि उसके भाई भाभी, उसकी भाभी का छोटा भाई, इतना ज़्यादा रश था तो भी वो लोग गए थे और जनाब तो सुबह के से लेकर शाम तक थे। तो भालू खाली दो घंटे के लिए था, गई थी, गुटका भी नहीं गया था। गुटके के पास वैसे टाइम मिल जाता है सुबह से लेकर शाम तक घूमने का, लेकिन तब नहीं गया था। है ऐसे लोग हैं ये दोनों जलनखोर। और ना ही शर्मीली गई थी। जब जनाब और मैडम ने पूछा ना कि अम्मी क्यों नहीं आई, वैसे जब घर से निकले तब अम्मी को वो बता कर भी निकले थे कि आप आ जाना, लेकिन अम्मी नहीं आई, अम्मी को कुछ काम आ गया ऐसा भालू ने बहाना मार दिया। तब जनाब का मुंह भी एकदम उतर गया था कि देखो कितनी कितनी ग्रीड, कितनी मतलबी है। वैसे तो कुछ होता है बहुत हम खुश हैं, हम ये है, हम वो है, और जब खुशी का मौका होता है, कुछ ऐसा काम होता है, तब जो है अम्मी नहीं आती है। अम्मी के पास वैसे बहुत टाइम है, एक महीने का सेलिब्रेशन जब बेटी के रेस्टोरेंट का था तब अम्मी के पास खूब टाइम है, लेकिन ये जो बोलती रहती है ना हमारी dipika हमारी बहू जैसी है, बिल्कुल भी नहीं। मैडम की माँ की तबीयत ख़राब थी उस दिन, उस दिन भी जब मैं जब वो गई थी ना फ़ोटोशूट के लिए, तब मैडम की मम्मी की बहुत तबीयत ख़राब थी, फिर भी जो है वो गई थी, बच्चे को संभालना, सब कुछ करना, सब कर रही थी। तो ये एक माँ ही कर सकती है। मक्खी को अब समझ आ गया है। और शर्मिली को बड़ी तकलीफ हुई होगी कि शर्मिली से क्यों नहीं करवाया, शर्मिली को इतनी ज़्यादा चुम्मा चाटी क्यों नहीं की, और कितनी नौटंकी आती है, जैसे कैमरा उसकी तरफ जाता है तुरंत चुम्मी चाटी करने आ जाती है। अरे भाई शर्म नहीं आती आपको? ये कौन चुम्मा चाटी करती है अपनी बहू के साथ इतने ज़्यादा, और किसी के भी साथ भी ये चुम्मा चाटी करती है भाई। अच्छा जैसे ये भाषण देने लग गई ना कि शौहर ही सब कुछ होता है, रूहान भी लाइक बस कर जा मेरी माँ, रोने लग गया नानी के सामने हाथ करके, तू अपना भाषण पहले बाद में भाषण देना, मुझे नानी के पास भेज दे। <laughs> सोचो बच्चा भी तंग आ गया इतनी भाषणबाजी से इस, इसकी कि भाई बस कर जा मेरी माँ, बस कर जा। <clears throat> अच्छा गुटखा किंग से जब जना पूछ रहे थे ना सबसे, एक तो रिव्यू लिए, ये तो मुझे समझ नहीं आता, इनका फिक्स है आपस में एक दूसरे की तारीफ करो, आ हा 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 इससे तो सर्वश्रेष्ठ हो ही नहीं सकता, अरे आपसे बढ़िया तो इंसान कोई है ही नहीं भाईजान, अरे मेरी बहन से अच्छी कोई बहन है ही नहीं। अब तो कम हो गया, पता है जब से क्रिटिसाइज कर रहे हैं ना तब से, पहले तो एक सेरेमनी होता था, जब जन्मदिन है ना तब पूरे सबसे रिव्यू लिया जाता था, अपने अच्छे होने का सर्टिफिकेट लिया जाता था कि बताओ सबको कि मैं कितनी अच्छी हूँ, भालू पे स्पेशली, हाँ हम कितने अच्छे हैं, है ना अम्मी, हम बहुत सही है ना, सीधे हैं ना, हम कभी जिद नहीं करते ना, खाला वाला सब कोई जो है रिव्यू देते थे कि भालू एक बहुत अच्छी इंसान है।
जनाब एक बहुत अच्छे इंसान है, <laughs> मैडम इतनी बहुत अच्छी इंसान है। अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना कोई इनसे सीखे। मैडम भी बोल रही थी, जब बालू पूछ रही थी ना कि भाभी आपको कैसा लग रहा था, तो बोल रही थी देखो मैंने तो बहुत मेहनत की है, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपना 200% दिया है। मैडम मुंह मियाँ मिट्ठू नहीं बनना होता, रिजल्ट दिखाओ, अपने आउटफिट दिखा दिखा के साबित करो कि नहीं आपने बहुत बढ़िया जो है आउटफिट्स डिज़ाइन किए हैं, बनाए हैं आपने। ये अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बनना कि मैं ये हूँ मैं वो हूँ, ये सब नहीं होता है मैडम। तो यही है, आपस में तारीफ करो एक दूसरे का, ये करो, वैलिडेशन तो हो गया, बाकी भाई भाड़ में गया है सब लोग। बाकी हम लेस हम लेस ब-, ब-, जो है चिपका चिपका कर सबको बेचेंगे, कमेंट सेक्शन में लोग गालियाँ दे वो चलेगा, हम आपस में तारीफ करके खुश हो जाएंगे, <laughs> सेटिस्फेक्शन मिल जाएगा। क्योंकि आजकल ना वो वैलिडेशन उसके जो है ना प्यारू सब्सक्राइबर्स भी नहीं दे रहे, क्योंकि कपड़ों की जब बात हो ना तो भाई, अ, वही है कि सबको ही प-, इतनी बेसिक सेंस तो रहती है कि क्या उनको पहना है, क्या पहनेंगे तो वो प्रेजेंटेबल दिखेंगे। तो इत-, इतनी नॉलेज हर किसी के अंदर होती है, ठीक है ना, कॉमन सेंस। लेकिन अफसोस मक्खी मैडम को लगता है कि सब लोग इतने बुद्धू हैं, 4 साल से जैसे मीठे मीठे बनकर एक दूसरे के गुणगान करके ये गाड़ी यहाँ तक पहुँच गई, वो आगे भी पहुँचेगी। लेकिन मैडम अब तो धक्का लगा के भी नहीं पहुँच सकती, और खाली लेबल के पैसे होंगे भाई। द-, जैसे इसको तो ऐसा लगता होगा मन में कि ये जैसे लेबल रितु कुमार, लेबल बाजार जो अनम मिर्ज़ा का है, <clears throat> तो उसकी तरह मैडम भी कुछ चार चांद लगा देंगे। मैं क्रिएटिविटी है ही नहीं। लेस चिपकाने को आ, जो म-, मक्खी मम्मा बोल रही थी ना, देखो जो भी बोलो, मेरी बेटी रात के 2-2 बजे तक मेहनत करती थी, रात के 2-2 3-3 बजे तक बहुत जो है उसने डिज़ाइन बनाए हैं। <laughs> हाँ, उसको जो है ना गोटा पट्टी चिपकाना कहते हैं आंटी, डिज़ाइन <laughs> बनाना नहीं। वैसे कोई ऐसा मोटिव नहीं है <clears throat> demotivate करने का, और वो होने से रही भाई, ये लोग डिमोटिवेट थोड़ी होते हैं। मक्खी मैडम आप अच्छे डिज़ाइनर हायर करो सबसे पहले, जो कि बढ़िया से क-, कपड़ों को डिज़ाइन करे। उसके बाद लेस और गोटा पट्टी कम लगाओ। ये जो हीरा मोती लगाती रहती हो, कौन पहनता है इतना हीरा मोती, कोई नहीं पहनता, ये सब कम कर दो। और जितना भालू अपने दिखावे पे खर्चा किया, दिखावे से ज़्यादा भाई कुछ इम्प्रूवमेंट करो, जो मेन आपका प्रोडक्ट है उस पर इम्प्रूवमेंट करो, तो भाई चल सकता है ज़्यादा। अब कितना ही जो है फैंस लोग लेंगे, एक बार कोई भी ऑर्डर कर सकता है, धोखा खा सकता है कपड़ों के मामले में या तो खाने के मामले में भी। इंसान ना एक बार किसी रेस्टोरेंट में जाएगा, वहाँ की टेस्ट अच्छी नहीं लगी, दूसरी बार जाएगा नहीं। सेम कपड़ों, कपड़ों का भी रहता है कि भाई एक दुकान से लेंगे, अगर उनके साथ छल कपट हुआ वहाँ पे दूसरी बार जाएंगे नहीं। तो एक बार आप ठग सकते हो, दो बार नहीं। तो मैडम अपना प्रोडक्ट सुधारो सबसे पहले, जो कि इतना अच्छा है नहीं, बाबा आदम के ज़माने के डिज़ाइन थे सारे के सारे। और कौन वो है जो जिसको मैडम के आउटफिट्स अच्छे लगते हैं? मैंने देखो पिछली पॉडकास्ट में ही बताया था कि वो जो आउटफिट्स रहते हैं वो पीआर या कोलैब में मिलते हैं। मैडम जो, अ, वो टेलर अंकल के यहाँ पे सिलवा सिला कर पहनती है ना, बहुत ही ज़्यादा टैकी रहते हैं आउटफिट्स। चाहे जब वो प्रेग्नेंट थी तब लाल पीला कुछ पहना था, या तो पिछले 2 साल में उनके आउटफिट्स देख लो, जब शुरू हुए थे ना, इन लोगों ने ब्लॉगिंग शुरू की थी ना, जितने भी ये आउटफिट्स पहनती थी ना बहुत अच्छे थे, वो सारे रेडीमेड होते थे।
ये सारे जो सिलवा सिलवा कर पहनती है ना, वो ईश्वर कलेक्शन से कपड़े लेके सिलवा सिला कर, ये मैडम की चॉइस है। ये आउटफिट किसी को पसंद आएंगे मैडम की चॉइस वाले। और भालोपी की शादी में तो देख ही लिया था मैडम का पर्सनल टच। और पता है सीन क्या है कि ये मैडम जो है बहुत आलसी है। जो कुक विद जनाब की बेगम था ना, वो तो बहुत अच्छे से चल रहा था, उसको उसने बीच में छोड़ दिया। फिर सुटारा सेलिगेंस तो भाई वही कचड़ा आउटफिट थे, बिल्कुल भी अच्छे नहीं थे, तो वो तो छोड़ना पड़ा होगा। वो बल्ब प्रोडक्शन भी सुपर हिट होता अगर उसने कंटिन्यूस जो है भाई नए आर्टिस्ट को मौका दिया होता। फिर या तो जो <clears throat> जैसे विनीत करता है ना कि जो सक्सेसफुल यूट्यूबर्स हैं या तो इन्फ्लुएंसर्स हैं उन, उनके साथ वो कोलैब करके गाने बनाता है, तो अगर उस तरीके से भी करता तो खूब वो चलता था। और उसमें क्या ही है भाई, इन्फ्लुएंसर्स हैं, उनके सब्सक्राइबर आएंगे आएंगे वो गाना सुनने। सोचो वो जो एक गाना है ना वो सुपर हिट हो गया था, जो जनाब और मैडम का है ना, rab ne milayi dhadkan, वो कितना चला। मतलब अभी भी मैं कभी कभी किसी के स्टेटस देखती हूँ ना इंस्टाग्राम पे स्टोरीज वगैरह, तो वहाँ पे भी किसी की शादी हो रही तो वो गाना चलता है। तो इन गधों ने ये दिमाग नहीं लगाया कि भाई इसमें क्या ही इन्वेस्टमेंट है, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है, ठीक उन्हीं को पे करना है आर्टिस्ट को वगैरह को, लेकिन कमा तो लेंगे ना इंस्टाग्राम से, यूट्यूब से, स्पॉटिफाई से, तो उसमें सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल बिजनेस वही था बल्ब वाला। लेकिन इन लोगों ने अपनी आलस के चलते उसको बीच में ही छोड़ दिया, एक गाना रिलीज़ किया उसके बाद छोड़ दिया, क्योंकि उसमें क्रिएटिविटी लगती है, उसमें मेहनत लगती है, उसमें टाइम देना पड़ता है, कितने सारे जो है माथा कुटे है ना, तो ये उनसे नहीं होता भाई, ये सब नहीं हो पाता। इजी है ये कपड़े बेचो। अब जनाब भी शायद गुटखा किंग की तरह <laughs> अपनी जो है मर्सिडीज लेकर मीरा रोड में पार्सल जो है डिलीवरी करने जाएंगे। फ्रेंड मैं भाई के साथ जो है हम दोनों मिलकर एक थार ले लेंगे। बिल्कुल भी नहीं, हमें थार जो है बिल्कुल पसंद नहीं है, हम क्लासी लोग हैं। <laughs> हम मर्सिडीज और बीएमडब्ल्यू में जाते हैं। मैं अपने जनाब को जो है ओमनी लेकर दूंगी, है ना, है ना, है ना रोहन के पापा। चलिए जी, फिलहाल के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट प्रोग्राम में। अपना ध्यान रखिएगा, bye bye and all the best motor लाफी का। बस बीच में ना छोड़ देना, जो कि तुम छोड़ ही दोगी, पक्का भरोसा है भाई, लिख के ले लो। डेढ़ साल में ये लेडी छोड़ देगी, आलसी है बहुत ज़्यादा, ये आलस पने के चलते कुछ भी छोड़ देती है, वो इतनी लेजी है, ब्लॉग्स नहीं बना देती, ये जितना सबसे ईजी काम है वो तो, ये तो क्या ही वो करेगी। वो तो डेढ़ साल, ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ साल ये चलाएगी, देख लिख के ले लो, ठीक है। मैं भी यहाँ हूँ, आप भी यहाँ हो। चलिए फिलहाल के लिए बस इतना ही।